Riyaz Ahmad Rather, ये नाम पिछले कुछ दिनों से भारतीय खुफिया एजेंसियों के रडार पर है। कारण, ये एक जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा के रहने वाला एक शख्स है या कहें आतंकी मददगार है, जिसके ऊपर आरोप है कि रियाज जो है वो आतंकी संगठन लश्कर तैयबा का एक एक्टिव सदस्य है और जो जांच एजेंसियां हैं वो लगातार जम्मू कश्मीर से लेकर पूरे देश में इसकी तलाश कर रही थी। क्योंकि जो रियाज अहमद राठर है ये कोई आम आतंकवादी नहीं है। रियाज वो आतंकवादी है जो पीओके में बैठे अपने आकाओं से, आतंकी आकाओं से जो है आदेश लेता था और ऐसा भी कहा जाता है कि पीओके से आने वाले जो आतंकवादियों द्वारा जो हथियार थे उसमें भी इसकी सक्रिय भूमिका रहती थी भारत में हथियार लाने के लिए। इन्हीं हथियारों का इस्तेमाल करके आतंकवादी जो है वो हमारे जवानों पर हमला करते हैं, आम लोगों को निशाना बनाते हैं और आतंक फैलाने का काम करते थे। आपको बता दूं कि सबसे बड़ी इस पूरे मामले में चिंता वाली बात ये थी कि जो रियाज अहमद है वो भारतीय सेना का जवान रह चुका है। आपको बता दूं कि रियाज पिछले साल यानी कि 2023 में ही 31 जनवरी को भारतीय सेना से सेवानिवृत्त हुआ था। आपको बता दूं कि ये जो रियाज है वो जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा ज़िले का रहने वाला है। 4 फरवरी को दिल्ली पुलिस ने इसे नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से तड़के सुबह गिरफ्तार किया था। आपको बता दूं कि इसकी गिरफ्तारी नई दिल्ली जो रेलवे स्टेशन है उसके गेट नंबर एक से हुई थी। ये उस वक्त हुई थी जब रियाज जो है वो दिल्ली से भागने की कोशिश कर रहा था अपने किसी और ठिकाने पर। गिरफ्तारी के बाद अधिकारियों ने बताया कि किस तरीके से दिल्ली पुलिस को जम्मू कश्मीर से की जम्मू कश्मीर से एक इंटेल रिपोर्ट मिली थी और उसके बाद दिल्ली पुलिस ने एक टीम गठित की, रियाज पर नज़र रखी गई और जैसे ही रियाज नई दिल्ली स्टेशन पर दिखा उसको चिन्हित किया गया और फिर दिल्ली पुलिस के जवानों ने उसे गिरफ्तार कर लिया। आपको बता दूं कि रियाज से पहले पांच और लोगों को गिरफ्तार किया गया था जो है आतंकवादियों के साथ संपर्क रहने की वजह से। आपको बता दूं इन लोगों के पास से पांच ए के सैंतालीस, पांच मैगजीन और 16 शॉट ए के राउंड मिले थे और आपको बता दूं कई सारे ऐसे आपत्तिजनक और संवेदनशील दस्तावेज भी मिले थे जो कि ये इशारा कर रहे थे कि रियाज किसी बड़े हमले की प्लानिंग कर रहा है। रियाज जो है इन इन सभी हथियारों को जो जो ये हथियार है पीओके से आने वाले हथियार हैं उन्हें रिसीव करता था, भारत में आतंकवादियों को देता था। ऐसा रियाज पर अधिकारियों ने और पुलिस ने आरोप भी लगाया है। आपको बता दूं कि रियाज दिल्ली अकेला नहीं आया था, रियाज अपने दोस्त अल्ताफ के साथ दिल्ली आया था। अल्ताफ भी भारतीय सेना का जवान रह चुका है और ये दोनों एक साथ 31 जनवरी 2023 को भारतीय सेना से जो है ये सेवानिवृत्त हुए थे। आपको बता दूं कि रियाज और अल्ताफ ने जबलपुर से ट्रेन पकड़ी थी जिसका नाम था महाकौशल एक्सप्रेस। उसमें बैठ करके ये हज़रत निज़ामुद्दीन स्टेशन पहुंचे थे सुबह तीन बजे। फिर उन्होंने वहां से ऑटो किया और वो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचे और यहां से वो किसी और ठिकाने पर जाने वाले थे। इससे पहले दिल्ली पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। अब उससे पूछताछ चल रही है कि उसने इस पूरे जो जो ये इसके इसके मामले में जो उसके ऊपर आरोप लगे हैं उसके ऊपर उससे जांच चल रही है। और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं और भी एजेंसियां जो हैं अब उससे सवाल करने के लिए जो हैं वो तैयार हैं, क्योंकि बहुत बड़ा मामला है। एक भारतीय सेना का जवान जो अपनी पूरी सर्विस लगभग सेना में कर चुका है, उसके बाद इस तरीके से किसी लश्कर तैयबा जैसे बड़े आतंकी संगठन के साथ उसका कनेक्शन होना, हथियारों का जो है वो सप्लाई करना पीओके से भारत में आतंकवादियों को उन हथियारों को मुहैया कराना, इस तरीके की जो घटनाएं हैं वो किस तरीके से वो कब से कर रहा था, भारतीय सेना में रहते हुए भी क्या वो इस तरीके के काम कर रहा था, भारतीय सेना में रहते हुए भी क्या वो सेना की अंदरूनी जानकारी जो है वो आतंकवादियों को दे रहा था, क्या भारतीय सेना में रहते हुए उसने कई ऑपरेशंस की जो जानकारी है वो लीक की, पिछले जो हमले हुए जम्मू कश्मीर में क्या उसका उस उन सब हमलों में कोई आ, सक्रिय हाथ था, क्योंकि हमने देखा पिछले दो साल से भारतीय सेना उसके उनके उनके जो कॉन्वे है भारतीय सेना का जम्मू कश्मीर में उसको निशाना बनाया गया, उनके जवानों को निशाना बनाया गया। इस तरीके की कितनी घटनाओं में रियाज अहमद और उसके दोस्त शामिल हैं और कौन-कौन इस पूरे घटनाक्रम में शामिल है, इस पूरे मामले की जांच अब हो रही है। आपको बता दूं कि ये बहुत ही संवेदनशील मामला था, क्योंकि जो इसमें आतंकवादी पकड़ा गया है लश्कर तैयबा का, वो पूर्व का भारतीय सेना का जवान रह चुका है। और ये भी पता लगाया जा रहा है कि ऐसी क्या इसके पीछे वजह थी कि एक भारतीय सेना के सेवानिवृत्त जवान को आतंकवादी बनना पड़ा और आतंकवादियों का मददगार बनना पड़ा, आतंकवादियों के लिए हथियार और तमाम जो चीज़ें हैं वो उसे मुहैया करानी पड़ी। इन सब चीज़ों पर सवाल उठ रहे हैं। अब देखना ये होगा कि जांच में क्या निकल करके सामने आता। आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।